Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. तो ये जो वीडियो है ये मंडे का वीडियो है। तो यहाँ पर मैं नहा धो के आ चुकी हूँ पूजा करने के लिए। तो सुबह ना सब लोग सो रहे थे, तो जब तक सब लोग सो रहे थे उतनी देर में मैंने अपने घर की जो है पूरी क्लीनिंग कर ली थी। मतलब जो भी मेरा सुबह का काम होता है, झाड़ू पोछा, ये सारा काम मैंने कर लिया था। उसके बाद मैं पूजा करने के लिए आ गई हूँ, क्योंकि जब से मतलब गेस्ट आए हुए हैं थोड़ा सा पूजा में ना लेट हो जाता है इनको। तो मैंने सोचा आज मैंने टाइम पे सारी चीज़ें कर ली हैं तो क्यों ना मैं भी सुबह की दिया बत्ती कर लूँ। और बस पूजा करने के बाद जो है अपना वही जो मेरा नाश्ते का काम है वो मैं करूँगी। तो देखिए यहाँ पर मेरी पूजा हो गई है और जब सुबह की शुरुआत आपकी पूजा के साथ होती है ना तो बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैं इधर आ चुकी हूँ किचन में। तो अभी जो है मैंने अपने लिए एक बार की चाय वो बना ली थी। उसके बाद जो है अभी सबके लिए मैं दोबारा से चाय बनाऊँगी। तो ऐसा होता है कि अपने लिए बना लेती हूँ मैं अकेले के लिए, अगर कोई उठा होता है तो ठीक है, अगर नहीं उठा होता तो फिर ये होता है कि चलो कोई नहीं, बाद में चाय बन जाएगी। और क्योंकि सबको उठने में काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था तो फिर सबने बोला कि एक काम करो, आज सब कुछ एक ही साथ बना लो, मतलब लंच और ब्रंच सब एक ही साथ हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ पत्ता गोभी और सब्ज़ी में मैं पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाऊँगी। तो ये भी ठीक रहता है जब बहुत ज़्यादा बंदे हों और <laughs> उठने में थोड़ा सा सबको लेट हो जाए ना, तो फिर मेरा क्या होता है ना, इकट्ठी सारी चीज़ें बना लेती हूँ। तो उससे क्या होता है कि दोपहर का भी जो है आराम हो जाता है, क्योंकि आपकी सारी चीज़ें एक ही बार में बन जाती है और आपको बार बार चीज़ों के लिए मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। यहाँ पर जो है मैं सब्ज़ी वगैरह कट कर रही थी, इतनी देर में जो है बच्चे भी उठ ही गए थे। तो जब आवाज़ होती है किचन में तो बच्चे उठ जाते हैं। लेकिन ये होता है कि देखिए बड़े तो फिर भी जो है नाश्ते के बिना रह सकते हैं, लेकिन बच्चों को हम नहीं रख सकते। तो इसीलिए मैंने बच्चों के लिए यहाँ पर ब्रेड मंगवा दी थी, क्योंकि अभी मैं पूरा खाना ही बनाने वाली थी, दाल चावल सब्ज़ी रोटी। लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगना ही था, तो मैंने सोचा कि चलिए तब तक जो है बच्चों को हम ब्रेड खिला देते हैं, तो बच्चों का ब्रेड का नाश्ता हो जाएगा, बच्चे अपना ट्यूशन चले जाएंगे और इतनी देर में जो खाना भी है ना वो बनता रहेगा। तो मैंने ब्रेड के कॉर्नर्स जो है ना वो कट कर लिए हैं। अब ब्रेड में भी डिमांड थी कि वंशिका को खाना था प्रॉपर सैंडविच, जो मतलब सब्जियों वाला होता है। वेदांश और वेदांश और शानवी की ना अलग डिमांड थी। वेदांश को मेयोनीज़ ब्रेड खाने होते हैं और शानवी को जो है वो सॉस ब्रेड खाती है। तो देखिए इधर जो है मैंने थोड़ा सा टमाटर और प्याज कट कर लिए हैं और वेदांश के लिए मैं सिर्फ मेयोनीज़ लगाऊंगी और शानवी के लिए मैं ब्रेड के बीच में हल्का सा सॉस डालूंगी और सबको जो है ना सेक दूंगी तवे पे घी लगा के, तो बहुत बढ़िया लगता है इस तरीके से भी। तो मैंने ना, मेरे पास खीरा नहीं था तो मैंने थोड़ा सा जो पत्ता गोभी होती है ना उसका जो है स्लाइस कट करके और वंशिका के लिए लगा दी थी। तो पत्ता गोभी भी सॉफ्ट हो जाती है, जैसे ब्रेड के बीच में लगाते तो वो वाला सैंडविच भी बहुत अच्छा लगता है।
अब देखिए मैंने प्रेशर कुकर में दाल भी बॉईल करने के लिए रख दी है। उड़द और चने की दाल रखी है मैंने बॉईल करने के लिए, जो कि बॉईल हो चुकी है। तो आ, सबसे पहले यहाँ पर ब्रेड सेक लेते हैं और बच्चों को नाश्ता करा के जो है फिट कर देते हैं। उसके है कि बच्चों की तरफ से जो है तसल्ली हो जाती है। तो काफ़ी सारे लोग आपको पता है अभी आजकल हुए हैं घर में, तो आ, सबके साथ जो है manage करने में थोड़ा सा इजी रहे, तो इस तरीके से मैं अपने काम निपटाती हूँ कि सबको टाइम भी दे पाऊँ, काम भी टाइम पे हो जाए और सारी चीज़ें जो है ईज़िली manage हो जाए, क्योंकि ठंड का टाइम है और ठंड के टाइम में वैसे ही कुछ काम करने में बहुत ज़्यादा आलस आता है। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने बच्चों के लिए सैंडविच तैयार कर दिए हैं। अब मैं जो है दाल फ्राई करूँगी। तो दाल फ्राई मैं करने वाली हूँ आयरन की कढ़ाई में। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा उड़द और चने की दाल अगर आप आयरन की कढ़ाई में बनाते हैं ना तो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, उसमें जीरा और हींग ऐड किया है और चॉप्ड किए हुए टमाटर और लहसुन भी इसमें ऐड कर दिए हैं। और बस अब इसको मिक्स करेंगे मसाले को अच्छे से, और थोड़ा सा मैंने इसमें जिंजर गार्लिक जो पेस्ट होता है ना वो भी ऐड कर दिया है। तो उड़द की दाल होती है ना, फिर आप उसे किसी भी चीज़ के साथ मिक्स करके बनाते हैं तो उसमें जो लहसुन का फ्लेवर आता है, जो टेस्ट आता है, वो बहुत अच्छा लगता है। अगर आप प्याज नहीं भी डाल रहे हैं और सिर्फ लहसुन को कूट करके डाल रहे हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी दाल बनती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो देखिए मसाले अच्छे से भून चुके थे, उसके बाद मैंने दाल ऐड कर दी है और अब थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी क्योंकि हमें ये चावल के साथ खाने हैं। रोटियाँ भी बनेंगी बट फिर भी चावल के साथ खाने हैं, तो इस वजह से यहाँ पर जो है अब सब्ज़ी फ्राई कर देते हैं। पत्ता गोभी और आलू की सब्ज़ी मैं बना रही हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाऊँगी। कढ़ाई में जो है तेल गरम कर लिया है और थोड़ा सा जखिया ऐड किया है, साथ में पत्ता गोभी और आलू ऐड कर दिया है। और बस इसको इसी तरीके से बनाना है, ना प्याज ऐड करना है ना टमाटर ऐड करना है। सूखी सूखी सी सब्ज़ी जो होती है ना वो बहुत अच्छी लगती है दाल चावल के साथ। अगर आप दाल चावल भी साथ में बना रहे हैं, अगर आप दाल चावल नहीं बना रहे तो आप इसमें अगर आप चाहते हैं तो टमाटर और प्याज भी ऐड कर सकते हैं। बट मेरा क्या होता है ना, मैं मोस्टली सब्ज़ी पत्ता गोभी की सब्ज़ी में ना टमाटर नहीं डालती क्योंकि मुझे ना इसी तरीके से इसका जो टेस्ट है वो अच्छा लगता है। इसको ढक के पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। और जब तक जो है सब्ज़ी बन रही थी और उतनी देर में मैंने चाय भी चढ़ा दी थी और साथ में दूध रख देते हैं बॉईल होने के लिए। तो अपना ये है कि दूध भी बॉईल होता रहेगा और इस बीच हम लोग एक एक कप चाय पी लेंगे। और मैंने चावल रख दिए हैं चढ़ाने के लिए, तो चावल भी बन जाएंगे। मतलब जब तक हम लोग चाय पियेंगे तब तक चावल बन जाएंगे।
देखिए यहाँ पर जो है ना सब लोग नहा धो गए हैं और अब मैं सबके लिए रोटियाँ भी बना दूँगी। तो दोपहर की मेरी ना मतलब छुट्टी हो गई थी कि मुझे दोपहर के खाने से भी आराम मिल गया था और साथ ही साथ मुझे सुबह के नाश्ते से भी आराम मिल गया था क्योंकि एक ही साथ सारी चीज़ें बन गई थी। इससे क्या होता है ना, टाइम बहुत ज़्यादा सेव हो जाता है आपको। फिर इस बीच अगर आपको कहीं जाना हो तो आप इजीली जा सकते हैं क्योंकि आप पे फुल टाइम रहता है। तो बस यहाँ पर देखिए मैं गर्मा गर्म रोटी भी बना रही हूँ। बहुत ज़्यादा रोटियाँ नहीं बनानी है क्योंकि हम लोग तो आपको पता ही है कि हम लोग चावल लवर हैं तो रोटियाँ हमें ना भी मिले ना, लेकिन वही होता है कि हर कोई चावल लवर नहीं होता है तो शिल्पी के हस्बैंड को रोटियाँ ज़्यादा अच्छी लगती है चावल से तो इस वजह से जो है रोटियाँ बन रही थी। उसके बाद खाना वाना खाने के बाद फिर बाहर बालकनी में कपड़े थे जो कि दो दिन से सूख रहे थे तो वो सूख चुके हैं। लेकिन इतने ठंडे रहते कपड़े ना, ऐसा लगता है कि सूखे नहीं हैं, ये अभी भी गीले हैं, बट वही होता है कि ठंडे रहते ना तो इसीलिए उसको थोड़ी देर अंदर ला के मैं रख देती हूँ ताकि हल्की सी जो है उनमें गर्माइश आ जाए। और यहाँ पर प्रेस के कपड़े आए हुए थे बच्चों के तो वो मैंने समेट के रख दिए हैं। अभी स्कूल तो नहीं खुल रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी थोड़े दिन, लेकिन यह है कि कपड़े मैंने पहले ही प्रेस करवा के रख लिए हैं। और यहाँ पर हम लोग पी रहे हैं इवनिंग वाली चाय, शाम की चाय जो कि शिल्पी ने बनाई थी, उसको ही मैंने बोला था कि अब चाय बना दे। तो बस हम लोग यहाँ पर चाय पियेंगे, साथ में गप्पे शप्पे मारेंगे, थोड़ी देर टीवी देखेंगे। तो इस तरीके से जो इवनिंग का टाइम है ना वो हमारा साथ में कटता है। चाय वगैरह पीने के बाद यहाँ पर बारी आती है कपड़े समेटने की। तो बस कपड़े भी समेट रही हूँ मैं और वहाँ सामने ना शिल्पी और शिल्पी के हस्बैंड बैठे हुए। काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि शिल्पी के हस्बैंड क्या करते हैं, तो शिल्पी के हस्बैंड जो है ना वो एस्ट्रोलॉजर हैं, क्योंकि कमेंट आए थे पंडित हैं क्या, तो जी हाँ बिल्कुल पंडित तो हम सभी हैं, वो एस्ट्रोलॉजर हैं। तो मतलब कुंडली वगैरह भी देखते हैं। और ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी कि शिल्पी के हस्बैंड कुंडली देखते हैं और साथ ही साथ पूजा पाठ भी करते हैं। तो ये इवनिंग का टाइम है, तो देखिए आपको मैं थोड़ा सा <laughs> व्यू दिखा रही हूँ। कोहरा तो सुबह से ही लग रहा है, थोड़ी सी धूप आई थी बिल्कुल ज़रा सी। और अब हम दोनों बहनें फिर से किचन में पहुँच गए हैं क्योंकि अब हमें करनी है डिनर की तैयारी। तो हम सोच रहे थे कि क्यों ना जल्दी से जो है खाना भी बना दे। तो अभी शायद छः बजे का टाइम था, ये छः सवा छः बजे का ही टाइम रहा होगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं था क्योंकि रात होते होते तक तो ऐसा लगता है कि बस अब रज़ाई के अंदर बैठ जाओ। तो इसीलिए हम लोग जल्दी से ही सारा कुछ करने आ गए हैं। तो बस यहाँ पर सबसे पहले तो ये बर्तन जो है ना इनको अरेंज करूँगी मैं, उसके बाद मैं आज बनाने वाली हूँ सोया चाप। तो आप लोगों ने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी कि दी रेसिपी दे दीजिए हमें, तो आज आपको सोया चाप की रेसिपी मैं देने वाली हूँ। तो आपको याद होगा जिस दिन शिल्पी और आए थे उस दिन मैं चाप लेकर आई थी, बट उसको सब्ज़ी बनाने का टाइम मुझे लगा ही नहीं, तो फाइनली आज मुझे टाइम लग गया है, तो आज मैं वो वाली सब्ज़ी बनाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए पहले जो चाप होती है ना उसको अच्छे से वॉश कर लेंगे और कढ़ाई में जो है तेल गरम करेंगे, मस्टर्ड ऑयल। तो मैं हर सब्ज़ी को मस्टर्ड ऑयल में ही बनाती हूँ। और उसके बाद मैंने चाप है ना जो उनको कट कर लिया है।
आप चाहे तो कट ना भी कीजिए, इसी तरीके से जो आ, मतलब वैसे ही फ्राई कर सकते हैं। मुझे ना थोड़ी सी कन्फ्यूज़न हो गई थी, वैसे मैं भी ऐसे ही फ्राई करती हूँ, उसके बाद कट लगाती हूँ, लेकिन आज ना मैंने उनको पहले काट दिया, उसके बाद मैं फ्राई करूँगी। तो देखिए इस तरीके से जो है चाप को डालेंगे गरम-गरम तेल में और गोल्डन ब्राउन होने तक जो है हम इसको फ्राई करेंगे। तो अभी तो मैंने इनको सिर्फ राउंड शेप में काट काटा है, लेकिन जब ये फ्राई हो जाएंगी ना तो फिर मैं इनको बीच में से और काटूंगी, थोड़े से छोटे पीस करूँगी, क्योंकि जो सोया चाप होती है अगर आप उसको छोटे-छोटे पीस में कट करके बनाते हैं तो वो ज़्यादा टेस्टी बनती है। यहाँ पर देखिए जो चाप मैंने डाली थी ना वो फ्राई हो चुकी है, तो एक बार का जो बैच है वो निकल जाएगा। उसके बाद जो है वो जो दूसरी रखी हुई है चॉपिंग बोर्ड में, मैं उसको भी डाल दूँगी इसी में। तो दोनों जो चाप है ना वो अच्छे से फ्राई हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूसरा जो बैच है वो भी डाल दिया है और मुझे ना बहुत <laughs> कफ और कोल्ड हो गया है और रीज़न आपको आगे व्लॉग में पता लग जाएगा क्यों हुआ है। तो देखिए यहाँ पर चाप के मैंने और छोटे पीस कर लिए हैं। अब उसको जो है मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेशन के लिए मैंने थोड़ी सी दही ली है और यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है और उसके बाद जितने भी सूखे मसाले होते हैं वो सब ऐड करेंगे और इसको मैरिनेट होने देंगे करीब 10 से 15 मिनट तक, क्योंकि 10 से 15 मिनट इसको मैरिनेशन में लगेंगे, तब तक हम जो इसका मसाला है, ग्रेवी है, उसकी तैयारी करेंगे। कोशिश कीजिएगा कि दही बहुत ज़्यादा खट्टी ना हो, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाती है ना तो भी फिर चाप का टेस्ट अच्छा नहीं आता है और सर्दी है तो दही बहुत ज़्यादा खट्टी होती भी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीन प्याज थे ना जो उनको अच्छे से चॉप्ड कर लिया है और साथ में लहसुन भी चॉप्ड किया है और बस इसको जो है ना अच्छे से फ्राई करेंगे। और इस बीच मैं इसमें दो से ढाई टमाटर भी ऐड करने वाली हूँ, उसको भी चॉप करके ही हम डालेंगे। तो लहसुन जितना ज़्यादा आप इसमें भी डालेंगे उतना ज़्यादा चाप का टेस्ट जो है वो अच्छा आता है। और देखिए मैंने टमाटर और हरी मिर्च भी चॉप्ड कर ली है और इनको भी मैं इसी में ही मिक्स करूँगी। तो सबसे पहले जो है प्याज देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, उसके बाद मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है और बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें जो ड्राई मसाला है वो ऐड करेंगे, लेकिन ध्यान रहे ड्राई मसाला आपको ध्यान से ही डालना है, क्योंकि हमने थोड़ा सा मसाला चाप के मैरिनेशन में भी डाला हुआ है, तो बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ उतना ही डालेंगे जितना कि हमारे जो हमने टमाटर और प्याज डाला है ना उसमें ही लगे, मतलब उसी के लिए हम मसाला बना रहे हैं अभी। तो यहाँ पर देखिए मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है, अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे जो चाप थी। उस बीच मैंने इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी भी ऐड की है, क्योंकि कसूरी मेथी से चाप का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एक अच्छा सा मिक्स देने के बाद जो हमारा चाप का मैरिनेशन है, मतलब मैरिनेशन की हुई चाप है, वो सारी इसमें ऐड कर देंगे और बस अब इसको चलाएंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, दो ग्लास के करीब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और उसके बाद इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे करीब पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे और चाप बनके हो जाएगी बिल्कुल तैयार।
तो हम लोगों का जो है ना डिनर हो चुका है और अब हम लोग थोड़ा सा जो है वॉक करने के लिए निकले और ठंड बहुत ज़्यादा है ना तो ज़रा एक बार खुद भी जाके देखें नीचे कि कितनी ठंड हो रही है। और आज हमने सारी चीज़ें बहुत जल्दी कर ली मतलब खाना वाना जल्दी खा लिया, जल्दी बना दिया था। तो भाई मैं ना कंफ्यूज हो रही थी कि आज इतनी रोशनी कैसे हो रही है हमारी सोसाइटी में, क्योंकि जब भी कभी नाइट का वीडियो शूट किया ना तो अंधेरा सा आता था। अभी देख रहे हैं हम कि पूरी लाइट्स लग गई है पूरी सोसाइटी में ना मतलब पता नहीं कैसा चमत्कार हो गया। तो मैं शिल्पी से पूछ रही थी कि जब पिछली बार आई थी ना तो लाइट लगी हुई थी कि नहीं लगी हुई थी? तो बताया कि नहीं, पिछली बार जो है ना लाइट नहीं थी। हम लोग अंधेरे अंधेरे में शूट करते थे, यहीं पर बैठ के तो हम लोग आइसक्रीम खाते थे। और आज देखिए एकदम क्लियर आ रही हूँ मैं, लग ही नहीं रहा है कि नाइट में वीडियो शूट हो रहा है। थोड़ा अच्छा काम कर दिया ये, खुश हो गया मेरा दिल। तुझे खुशी नहीं हमारी सोसाइटी में लाइट लगी है?
बहुत ज़्यादा।
<laughs> चलो फिर। मुझे बिल्कुल आइसक्रीम नहीं खानी थी, इस लड़की ने ज़बरदस्ती करके मुझे लालच दिला के और आइसक्रीम ले ली और मुझे ना गले में खराश भी हो रही।
हम दवाई लेके चल रहे हैं गले।
और <laughs> नहीं, वंशिका के पापा का ना इन्फेक्शन हो गया गले में, उनके लिए हमने दवाई ली। तो पता है क्या बोलती है, तू ले जा तो रही है तीन टैबलेट, उसमें से तू भी खा लेना कि एक अगर तेरे को हो गया तो। भाई साहब लालच दिला दिला के इतनी ठंड में हम लोग आइसक्रीम खा रहे, लेकिन ठंड में भी ना आइसक्रीम खाने का अपना अलग ही मज़ा है ना। तो ये वही वाली आइसक्रीम है जो हम मम्मी के साथ भी खाते थे, यही खाते थे ना।
मैं दूसरा ही खानी चाहूँगी अब कल।
मैं कह रही कल फिर आएंगे और अभी हम धीरे धीरे घर जा रहे हैं ताकि हमारी आइसक्रीम यहीं पर ही ख़त्म हो जाए रास्ते में। तो चलिए हम इंजॉय करते हैं अपनी आइसक्रीम।